Hello everyone, welcome to Learner Bee. Class 11th English की poem the voice of the rain. ये पोएम लिखी है वॉल्ट विटमैन ने। पूरा Explanation देखेंगे, अच्छे से एक एक लाइन समझेंगे और सारे के सारे Word meanings हम इस पोएम के देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। एंड who art दाउ, तो इसका जो मतलब निकल के आता है वो बेसिकली मतलब निकलता है who are you. और ये जो who are you है ये किसने कहा है? ये कहा है पोएट ने। सेड I, said I यानी कि ये बात जो कही है वो पोएट ने कही है। To the soft falling shower, shower यहाँ पर बारिश के लिए इस्तेमाल किया गया है। जो बहुत ही हल्की हल्की सी बारिश होती है ना, उसके बारे में बात की जा रही है। और बात कर कौन रहा है? पोएट कर रहे हैं। तो पोएट कह रहे हैं and who art thou, who are you, तुम कौन हो। सेड I यानी कि पोएट ने कहा। किससे कहा? To the soft falling shower, बारिश से कहा। विच स्ट्रेंज टू टेल, और बड़ी अजीब सी बात है, gave me an answer as here translated, और वो जो बारिश है उसने जवाब भी दे दिया। और क्या जवाब दिया? यहाँ पर ट्रांसलेट किया गया है, यहाँ पर बताया गया है। क्या कहती है पोएम? तो पोएम कहती है I am poem of the earth. तो पोएम अब कह क्या रही है? पोएम ये कह रही है कि मैं तो अर्थ की कविता हूँ। Said the voice of the rain. तो रेन की वॉइस ने क्या कहा? रेन की वॉइस ने कहा कि मैं तो धरती की कविता हूँ। एटर्नल, एटर्नल का मतलब होता है नेवर एंडिंग, यानी कि जो कभी ख़त्म ना हो। Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. और जो अर्थ की पोयम है उसने कहा कि मैं एटर्नल हूँ, मैं कभी ख़त्म ना होने वाली हूँ, मुझे समझना बहुत मुश्किल है। मैं लैंड से, ज़मीन से उठती हूँ और बॉटमलेस सी, बॉटमलेस मतलब जिसका अंत ही ना हो, अंतहीन सागर में मैं चली जाती हूँ। यानी कि रेन ने वाटर साइकिल की यहाँ पर हमें बात कही है, वो किस तरीके से है ना, पहले पानी होता है, फिर वो भाप बन के ऊपर उड़, उड़ जाता है, फिर बादल के फॉर्म में, फिर से वो नीचे बारिश की फॉर्म में आ जाता है। और बारिश कहाँ पड़ती है? ज़मीन पर भी पड़ती है, समुंदर में भी पड़ती है। तो पानी कहाँ तक है? पानी तो बॉटमलेस सी तक है। तो ये बता रही है बारिश कि वो कहाँ कहाँ पर मौजूद है। Upward to heaven whence vaguely formed all together changed and yet the same. मतलब अपवर्ड टू हेवन कहाँ कहाँ जाती है? ऊंचे आसमान तक ये चली जाती है। वेंस, वेंस का मतलब वेयर, वॉगली, वॉगली का मतलब होता है जो चीज़ क्लियर ना हो।
All together and changed yet the same. तो ये कह रही है रेन कि वो ऊपर आसमान तक चली जाती है, हेवन तक भी चली जाती है, वो अजीब डिफरेंट हो जाती है। देखो ना पानी कैसे होता है, पहले वो पानी होता है, वाटर होता है, फिर वो आइस भी बन जाता है, फिर वो भाप भी बन जाता है और वो फिर से पानी भी बन जाता है। तो बारिश यही कह रही है कि मैं पूरी तरीके से बदल जाती हूँ और फिर भी मैं वही रहती हूँ, क्योंकि पानी पूरी तरह से बदल जाता है फिर भी वो पानी ही रहता है। यही बारिश बोल रही है। I descend to lave the draughts. I descend, descend का मतलब होता है नीचे की तरफ आना, लेव का मतलब होता है धोना या नहाना। तो I descend to lave the draughts यानी कि मैं नीचे आती हूँ, ड्रॉट्स को, ड्रॉट होता है सूखा पड़ जाना, सूखा मैं ख़त्म कर देती हूँ आकर के। एटॉमीज, छोटे छोटे पार्टिकल्स, जो डस्ट होती है पूरी की पूरी ग्लोब की, यानी कि दुनिया की जो धूल मिट्टी कण हैं उन सबको मैं दबा देती हूँ, क्योंकि जब बारिश होती है तो धूल मिट्टी सारी की सारी नीचे दब जाती है ना। And all that in them without me were seeds only, latent unborn. Latent का मतलब होता है छुपा हुआ होना, जो चीज़ छुपी हुई होती है उसको हम लोग लेटेंट बोलते हैं। तो बारिश ये बताती है कवि को कि मेरे बिना, यानी कि बारिश के बिना बीज भी अपने पूरे स्वरूप में नहीं आ सकते, वो भी ज़मीन में छुपे हुए ही रहते हैं। देखिए बीज पेड़ नहीं बन सकता है ना बिना बारिश के, तो यही बात बारिश बोल रही है। And forever by day and night I give back life to my own origin, यानी कि दिन रात निरंतर वो क्या करती है, give back life to my own origin, यानी कि धरती पर जो ज़िंदगी है वो पानी की वजह से है, वाटर साइकिल चलती रहती है, बारिश पड़ती है, हरियाली आती है। तो यही बात जो है वो बारिश कह रही है कि मैं अपनी ओरिजिन को, अपने आप को फिर से दोबारा से जीवंत करती रहती हूँ, वाटर साइकिल चलती रहती है, मैं बरसती रहती हूँ और सीड उगते रहते हैं, पेड़ बनते रहते हैं और दुनिया को मैं खूबसूरती बांटती रहती हूँ। And make pure and beautify it, purify करती हूँ। बारिश का पानी प्योर होता है, बारिश के पानी जब बारिश पड़ती है तो हमारे आसपास का वातावरण प्यूरीफाई और ब्यूटीफाई, खूबसूरत हो जाता है, एटमॉस्फेयर से पोल्यूशन तक हट जाता है जब बारिश पड़ती है। यही बातें बारिश हमसे कह रही है। For song issuing from its birth place after fulfilment wandering, wander करने का मतलब होता है इधर उधर घूमते रहना। फॉर सॉन्ग, ये पूरी की पूरी एक तरीके से जो वॉइस है रेन की, वो पोएट की एक कविता है, जहाँ से जो रेन है वो स्टार्ट हो रही है, फिर वापस वहीं पर आ जा रही है, इधर उधर चाहे वो घूम रही हो, मतलब वो पानी से बादल बनी और फिर बरस गई, घूमती घूमती वहीं पर वापस वो आ जाती है। रेकंड और अनरेकंड duly with love returns, चाहे रेकंड और अनरेकंड इसका मतलब होता है कि भाई चाहे कोई बारिश पर ध्यान दे या ना ध्यान दे, बारिश पड़ती है और अपने पूरे प्यार को वो धरती को वापस कर देती है। पूरे प्यार से जो बारिश है वो धरती पर गिरती है और धरती को पूरा हरा भरा और खूबसूरत कर देती है। तो ये पोएम है voice of the rain. Rain क्या करती है, कैसे आती है, कैसे हमारी धरती को, हमारे अर्थ को खूबसूरत बना देती है, ये बात जो है रेन हम लोगों को समझा रही है। तो ये पूरा पोएम का Explanation हम लोगों ने देख लिया है। अब देखिए इसमें जो Literary Device इस्तेमाल हुई है वो हुई है पर्सोनिफिकेशन। क्यों? क्योंकि एक नॉन लिविंग थिंग, रेन एक नॉन लिविंग थिंग है और उसने क्या किया है, उसने एक इंसान की तरह हमें बातें बताई हैं। क्योंकि वो बोलती है ना, I am the poem of the earth said the voice of the rain, तो यानी कि यहाँ पर I am the poem of the earth said the voice of the rain, तो यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल किया गया है, यहाँ पे आया है पर्सोनिफिकेशन। तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाती है। फिर यहाँ पर जो है मेटाफर का इनडायरेक्ट कंपैरिजन किया है, है ना, अलग-अलग तरह से कंपेयर किया गया है। Rain is being compare to the poem, तो यहाँ पर मेटाफर है, ठीक है। तो मेटाफर का भी इस्तेमाल किया गया है कि रेन को किससे कंपेयर किया है, रेन को एक पोएम ऑफ the earth से कंपेयर किया है। तो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन और मेटाफर दोनों का दोनों का इस्तेमाल किया गया है। और इमेजरी का भी है, क्योंकि इमेजिनेशन ही तो है कि किस तरीके से जो कविता है वो सुना रही है कौन, एक मतलब बारिश अपनी कविता सुना रही है। तो ये हम लोगों ने पूरी पोएम देखी है। वीडियो पसंद आया है तो like share and subscribe. Thank you so much.